दोस्तों नमस्कार, मैं Rammu Singh, सतना सांसद मोदी से भी बड़ा मानते हैं अपने आप को। जनता दल की कार्यशैली से चला रहे हैं अभी भी BJP को। पीएम मोदी ने भाजपा की सदस्यता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से ली। एमपी के मुख्यमंत्री मोहन यादव ने भी सदस्यता पार्टी प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा के हाथों ली। मोदी सदस्यता लेने पार्टी कार्यालय गए, मोहन यादव ने भी ऐसा ही किया। मगर सतना में भाजपा कार्यालय में शाम चार बजे पार्टी की सदस्यता का कार्यक्रम रखा गया। पार्टी नेताओं ने बताया, ठीक चार बजे सतना सांसद ने सदस्यता कार्यक्रम अपने घर पर भी रखा। लोग सवाल उठा रहे हैं, क्या सतना सांसद पार्टी कार्यालय पहुंचते तो उनका कद कम हो जाता? क्या सतना सांसद अपने को पार्टी से भी बड़ा मानने लगे हैं? क्या सतना सांसद अपने को मोदी और मोहन यादव से भी बड़ा मानकर चलने लगे हैं? इतना ही नहीं, सांसद के घर पर जिन लोगों ने पार्टी की सदस्यता ली, बताया जाता है उनमें अधिकांशतः कांग्रेस से भाजपा में आए हुए लोग थे। जनता दलाई, बसपाई व अन्य दलों से आए हुए अधिकांश लोग सतना सांसद के घर में चल रहे सदस्यता कार्यक्रम में शामिल हुए और लगभग मूल भाजपाई पार्टी कार्यालय के कार्यक्रम में सम्मिलित हुए। सवाल तो यह भी उठता है, एक ही कार्यक्रम एक ही समय में दो स्थानों पर क्यों आयोजित किया गया, वह भी शहर के अंदर चंद फासले की दूरी पर। सवाल तो यह भी उठना चाहिए, क्या सतना में पैरेलल पार्टी संचालित की जा रही है? क्या सतना सांसद पार्टी को दो भागों में बांटकर अपनी पहुंच, अपनी ताकत पार्टी के सामने पेश करना चाहते हैं? क्या यह मैसेज देना चाहते हैं सतना में मैं हूं तो भाजपा है? मुझे लगता है भाजपा में अब कुर्सी जिताऊ लोगों की बढ़ती मांग के कारण यह सब अनदेखा सा किया जा रहा है। पार्टी में जब तक सत्ता लोलुपता नहीं थी तब तक ऐसे कृत्यों पर एक्शन लिया जाता रहा है। अब सत्ता पहले, सत्ता के लोग पहले, बाकी सब बाद में। भले भाषणों में कहा जाता हो संगठन सर्वोपरि, मगर देखने में तो यही प्रतीत होता है सत्ता सर्वोपरि।